हेलो एबरिवन कैसे हो आप सवाई हो आप लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे आज मैं आप लोग को पजामी में से बैग बनाना बताओंगे बहुत ही इजी तरीके से आप घर पर ही बैग बना सकते हो इसकूल बैग डिजाइनर सा और बच्चे को बहुत ही पसंद आने अगर आप घर पर ही बनाओगे तो और बिल्कुल मार्केट जैसा हमारा यह बैग बनके रेडी होगा तो देखिए हमने जो पजामी ली है उसको हमने स्लाइव अगरा को साइड से निकाल दिया है और इसकी जो चोड़ाई है वो 12 इंच की है और हम इसकी लंबाई लेने वा है तो दो कपड़े हमने कट किये हैं और देखिए चार इंची हमने पट्टियां कट की हुई है साइड में लगाने के लिए जो बैद में लगती है बोवाल तक इस तरीके से हम इसको पहले नाप लेते हैं कितनी यह लंबी है अगर छोटी होंगी तो आप उसे बाद में और लगा लगाली है हैं अब जैसे स्लइस में लगाना चाहते हो जासे लगा सकते हो अभर देखिए हम पर लगा कर बीच सेंटर पहले इसे फड़ कर लेंगे और थिर इस तरीके से सेब देंगे राउंड सेब और चारों तरफ से सेट करते हुए इसका एक्स्टा पार्ट है उसको कट कर देंगे तो दूसरे पार्ट को भी हमें इसी तरीके से कट कर देना है तो देखिए हमने दौनों पार्टों को कट कर दिया इस तरीके से अब देखिए चारो तरफ जो गोलाई है पूरी तोटल उसको हम नाप लेते हैं ताकि हम जो साइड की पटी है वो रेडी कर सके हैं तो देखिए फॉट्टी नाइन इंच इसकी जो टोटल गोलाई है वह है तो इसकी जो पट्तियां है हम इसको जोएंट कर लेंगे और फिर हम इनको नापकर आपको दिखा देते हैं तो देखिए हमने पट्टी को भी रेडी कर लिया है हमने एक्ट्रा ही कट किया है 49 इंच से तो देखिए फॉर्म और अस्तर लगा के रेडी किया है तो इसकी जो टोटल चोड़ा ही रह गई है साड़े तीन इंच की रह गई है क्योंकि इसमें स्लाइब वगेरा से थोड़ा बहुत कपड़ा किच जाता है और जो एक्ट्रा कपड़ा था वो मैंने निकाल दिया है अब इसकी लेंद्ध भी बता देती हूं आपको तुझे कि फोटीन इंच चाहिए था तो मैंने इसको कर लिए में साड़े 24 अचल भाई पांच इंच इंच का तोधिकि साड़े 25 इंच का यह एक हमने इस तरीके से फोल्ड करके और सिलाई लगा देनी है फॉर्म को अंदर डालते हुए तो देखिए दो पट्टियां हमने रेडी कर लिए है बीस इंच लम्बी यह जो एक पार्ट आपको ले लेना है इसका हमें भी सेंटर निकाल लेना है देखिए हमने पीस सेंटर निकालते हुए निशान लगा दिया दो दो इंच का दोनो तरफ हमें निशान लगा देना तो देखिए दो दो इंच का हमने निशान लगाया है अब दोनो पट्टियों को दोनो साइड में अटेच कर देना है इस तरीके से अब उपर की साइड से ह आप में दो इंच का एको निशान लगाना इस तरीके से आप यह जो पत्ती है इसे हमें 20 चैंटर में हटेच कर देना है दो इंच हम निशान लगाया उसके नीचे और आल्टिन से हम इसे सैट कर देते हैं अब देखिए जो हमने पांच इंत चोड़ी और साड़े बारा इंच लंबी पट्टी दिए इस तरीके से उपर की सैड में उल्टा रखते हुए सिलाई लगाने है पहले और इसके उपर हम हैंग करने के लिए एक और पट्टी लगा देती है इसमें दवाते हुए आपको तर लाइक को ऊपर से चलाना है ऐ... पत्टी के नीकें के दवाते हुए इसको टेच कर दे थ्या कि कि हम ने इसे टेज कर दिया उपा से हमें जो पटे हमारी उसको फोल्द कर Rub करके जया लगा देनी है इसके नीचे भी तो देटीन लगा देनी है तो दिकि नीचे कीि चाण में आपको तो कुतीन लगा देडिए ताकि यह जो आ Марी पटे वButton दिकले當 Trey तो देखिए हमने पीछी वाले पाट को बिलकुल रेडी कर लिया है तो दौनों सायर से हम इसे जो एक्स्रा पत्टे निकली हुई इसको कट कर देते हैं इस तरीके से अमने इसको देखिए चोकाना सा लगा दिया इससे अच्छी सेब्या तो देखिए बैक पाट हमारा कमप् द्रॉल 15 पार्ट पर किल सब्सक्राइब गट early लगाएंगे उसके हमने के सब्सक्राइब आउसे मैं नहीं करेंगे पहले हुच को मैं देखिए इसका गसा चायले एक में तो चोड़ा देंप पहले एक पार्ट को तो हमें इसकी लंबाई चोड़ा इतनी ही चाहिए ज्यादा नहीं चाहिए अब देखे इसको हमने डबल फोल्ड करके बटरप्लाई के सेफ दे देनी आपको देखे इस तरीके चे उपर से आपको थोड़ा से चोड़ा राउंड से देना और नीचे से च कर सकते हो तो इसको हम कट कर लेते हैं अलग रख पार्टों पर तो देखिए बीच वाले इससे को हम अलग कट कर लेंगे इस तरीके से और जो साइड़ बार पार्ट है उसको हम अलग कट कर लेंगे तो देखिए हमने 300 के जो है अलग अलग फॉर्म कट कर ली है और इसके लिए हम कपड़ा रेडी कर लेंगे तो देखिए हमने कलर्फुल कपड़ा लिया हुआ है अगर आपके पास ऐसा कलर्फुल कपड़ा ना हो तो आपको इभी कपड़ा आटेच कर सकते हो जो अच्छा सा लगे इसके उपर तो देखे नीचे और ऊपर के लिए में एक ही कपड़ा यूज करने वाली हूं अगर आप के पास यतना कपड़ा नहीं है उपर और नीचे के लिए बरावर अच्छा सा तो अपने चेके साइड में दूसरा कोई भी कपड़ा लगा सकते हूं तो देखे कोई रेडि कर लिया अफी दूसरा वाला पार्व अलव अभी घखे लिया अ में लीचे गलीए तेस्的话 कर लेंगे चेक अर्फ यह तो दोनों साब में हमने पाजामी के स्तर को लगा लिया है और इसके चारों तरफ आपको स्लाइल लगा देनी है इस तब इस से चारों तरफ से फिस लेडियते यह को दाल करना पर इन ऊप यह रितों को दूसरे वाले अधिक को को भी सेट कर देना है बिल्कुल बराबर आपको करना है तो देखिए मैंने कर दिया आलपन को मैं निकाल देती हूं अब इसको भी हम कर लेते हैं सेट शलावी लगा लिए हमने ते उपर पर और चारो तरप से जो एक्ट्रा कपडा है उसको हम कट कर देंगे तो देखिए इस इनको हम पहले सिल लेते हैं इस तरीके से सीधा सीधा दोनों तरफ के हिस्सों में आपको एक जैसा ही कलल लगाना जैसे कि आप हमने उपर की हिस्से में पार पर लगाया है पीच में लगाया है यलो तो इस हिसाब से आपको दूसरे हिस्से में भी लगाना है अब देखिए तीन इंच का हमने चोडाई में निशान लगाया है बीच के इससे के लिए और उपर से हमें पट्टी को रखते होगै निशान लगाया है बरावर इसको सिल दिया देख सकते हो इसको हम आल्ल परिंस्से सद्ट कर लेंगे एक सहाइट मैं तो आपको दोनों साइट देख लिए करने हैं कि दौनों साइट के लिए हैं कि कभी-कभी उल्टा भी हो जाता है तो देकि हमने इस तरीके से सैट कर लिया अब हम इसमें जो पाइपन लगाएंगे उसके लिए कपडा कट कर लेते हैं तो हमें दूरी इंच की चौरी पट्टियां कट कर लेनी है इस तरीके से और इनको हमें इस तरीके से तुर्चा कट कर लेना है और इसमें हमें इस च्वाइन्ट लगाकर पूरी पट्टी रेडी कर लेनी है और यह वाला चुपाड़े इसको हम यहां से सेट करके पिछे की साइड में सिलाई लगा देंगे उल्टी साइड में और दूसरे वाले इस्सो को भी उल्टा रखना है और सिलाई लगा देंगे तो यह हमारा बटर प्लाई का सेप आजाएगा कुछ इस तरीकी ते उपर से एक एक सिलाई दोनों साइड में लगा देंगे कि और जो अमने बाइपई रेडिकी हुई है उसको हम चारो तरफ लगा देंगे तो आपको उरेवी पट्टे ही कट करने है सीधी कट नहीं करने हैं क्योंकि रेवी ही सेट होगी इसके उपर सीधी कभी सेट नहीं हो पाएगी तो देख सकते हो हमने इस पाइपन को अच्छी तरीके से पूरे राउंड में लगा दिया है जैसे जैसे हमारे वटर प्लाई है उसी साथ से अब देखिए हम आगे वाले पायर को ले देखिए है आगे की सायड में तो पीचे की साय में ही चौच निखली विए उसके अब देखिए यह जान्टर से सैंटर मुलाते हुए जो हम सैट कर देंगे वीच में तो जितना हमने कैप ऊपर छोड़ा है उतना ही हमने करी नीची चोड़ दिया है अब तो हमने डोरी जो ब्री डॉरी हो लेली है उपर की सेट में, बटरफ्ल्य की जो बाघगा होता है उसने लिगे हम ने लिए इस तरीके से राउंट लगा का स्लेय लगा देंगे यहां पर दो कट का ली है अब देखिए यहां पर हमने दोनों पार्टों पर सलाई लगा दी और इसमें हम अटेज़ कर देंगे इसको तौनों को इस तरीके से तो देखिए आलपिन से मैंने सैट कर दिया है पूरे पार्ट को आप इसमें जैसा कलर लगाना चाहते हो ऐसा आप लगा सकते हो अधिक आपको कि ना उधर साइट में लगाना क्योंकि उधर आपके जब पाक्टी जोएंट करोगे तो इसलाई में दब जाएगा ऐसी लिए तो आपको करीब एक तो इंच छोड़ते हुए उए इसलाई को अदेख इस तरीके से में अपर अचैज कर दिया इसको से इहां तक मैं लगा दूंगी ऑफिस देजय का पर जाने लगा है जो आपको अब हम हम आपको क्ट कर लेंगे तो चैन को कट कर लिया है तो देखिए 15 इंच हमने लंबी इसकी पती को कट कर लिया है अब जो बीच में लगाई हुई है हमने इसके किनारी किनारी हम एक और लगा लेंगे सेंटर से चैंब और चैन को तो देंगे हमने चैन को लगा लिए एक और दोनों सापार न चाओ ओर सकते हो आप अगर इक डालने जाओ तो एक पी ढ'll सकते सेंटर में निशान लगा लिए दौन developed center Remember at the end sizle इसको सेंटर में से इसको सहएं ताकि वी že ऑ हमारा किस्ट में आ जाए इस तरो के अदने के पहले those- Haha ०िए लेकिन थोड़ देना है पहले क्योंकि हमारी च हमारी यो सानिद रखे करनी है हमें चिली तो दोनों खायर से हमने चल दिया एक एक चूड़ते हुए अभी दूसरे बाले बैक वाले पाट को भी हम इसमें जॉइंट कर देंगे पीस में निशान लगा कर तो सेंटर से सेंटर मुलाते हुपे इधर भी हम सलाई लगा देते हैं तो देखिए हम इसमें भी सल आसब जो बागी कि तीनों सैड की पट्टी है उसको हम लगा लेते हैं इसमें पहले जॉएंट कर देते हैं चैनबाली पार्ट में अब ऊपर सी एक और सलै लगा लगें अब इसको हम देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए एक सैड में हम इसको पूरा तीनों सैड से सिल देंगे बागी के तो देखिए हमने इस तरीके से इसको सिल दिया है तीनों सैट से अब यह जो बचा हुआ पार्ट है उसको हम देखे किस तरीके से सैट करेंगे अब थोड़ा सध्यान से देखने आपको समझ में आ जाएगा तो देखे इसको हमें हापिंच इस तरीके से फोल्ड करना है और इसे आपको बरावर लेते हुए और इसवारी प्रट किया क्योंकि इसमें स्लाइए में तभी गई और इधर पार्ट का आदा इंच इधर स्लाइए के लिए हमने एक्ट्रा और आदा इंच इधर और इसको हम कट कर देंगे इस इतना भी यह बचा हुआ तो इधर से नाप लेते हैं कितना ही साड़े चार इंच है और पिल दिया है उपर से एक और स्लाइए लगा देंगे तो यह हमने इसमें डावल स्लाइए लगा दी है अब जो बागी का पार्ट है उसको हम सल देते हैं थोड़ा सा बच्चा हुआ है वह तो यह हमारे एक तरप से ब्लकुर कंप्लीट हो गया आप दूसरी वाले हिस्सों क वे हम इसमें पूरा अटैच कर देते हैं पहले हम आलपे से असर हलेंगे तो दिक सकते हूं ने फहले से आलपे सेट कर लीया ताकि हमें पता सल सकती है है सैट हो गया और आपको इसमें ही ड़ा अजागों के बारे तो पाईपल इन को अगर आप ς आपको लिए अब को लेकिन मैं यहीज सिल ही से टेश डाय कर दुभी से तो देखें दॉनों साइड से फोल्ड करते हुए तो पहले की टाख देते हैं और इसको फैलिस तर्रीके निचे से यूद तो दे तो हम दौनों साद में पाइप लगा लिए है और ये हमारा बैग कम्प्लीट है तो हम इसको सीधा करके दिखा देते हैं तो देखे कितना खुपशुरा सा हमारा बैग बन के कंप्लीट हो चुका है और अब हम इसके आएच के लिए हांकों के लिए बटन लगा देंगे के उपर तो दो मैंने ब्लैक कलर के बटन लिए हुए हैं तो यहां पर मैं स्विधागे की हेल्प से लगा दूंगे देखे दौनओ बटन मैंने लगा दी है यह हमारा बैग कंप्लीट है तो अगर आपको हमारी वीडीओ पसंद आई हो तो लाइक करना शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करके बैल क्याक्यक्र को प्रेस करें है यह होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और कमेंट करके जरूर बताना आप लोगों को वीडियो कैसी लगे तो देखते हो बाटरफ्लाई की बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है यह बहुत ही गुपसूरत सा बनके रेडी हुए है तो यह फ्रन साइड है यह बेक्षाइड है